RCB RCB RCB. अगर आप लोग भी उम्मीद लगा के बैठे हो कि भाई साहब इस जन्म में RCB जीत जाए, मतलब ipl में तो RCB जीत जाए तो उम्मीद छोड़ दो, ipl के अलावा कोई दूसरी लीग चालू हो जाए और उसमें ipl की टीम खेले तो उम्मीद लगा लो, लेकिन ipl में तो ये अपना नसीब बेच के आए हैं। पता नहीं इनके ऊपर हर टीम ने काला जादू करा रखा कि भाई साहब इन सारी टीमें जीत जाएंगी लेकिन इनको नहीं जीतना है। आज उम्मीद थी यार कि यूपी वालों से मैच है तो कम से कम RCB पेल देगा, यूपी वालों से जीत तो लेगा कम से कम यार, दूसरा मैच जीते भाई अपना, वरना हार्दिक पांड्या के बराबर में बैठे हुए विराट कोहली अच्छा नहीं लग रहा है। हार्दिक पांड्या बैठा है वो तो अपने एटीट्यूड की वजह से दसवें नंबर पर बैठा है, लेकिन RCB नौवें नंबर पर बैठी है। वो फाफ डुप्लेसी को कोई नहीं देखता यार कि फाफ डुप्लेसी है उसका कैप्टन। भाई सब भले से कैप्टन फाफ डुप्लेसी है लेकिन सब उस, उस टीम में सभी को दिखाई विराट कोहली का फेस देता है, कि, क्योंकि उसी वजह से उसकी फैन फॉलोइंग बनी हुई है। <clears throat> अब उसको उस लेवल पे लेके ला के दे दिया है। अब वो बेचारा हर मैच में क्या करे यार, एक बंदा क्या उसकी जान लोगे आप, हर मैच में परफॉर्मेंस वही देगा। आज के मैच में बाईस रन मारे, ठीक है स्टार्ट अच्छा दिया था, लेकिन आप देखो कि अगर विराट कोहली नहीं खेल पाएगा जिस मैच में, तो उस मैच में क्या आप लोग बीस ओवर भी नहीं खेल पाओगे। आज इनका मैच था लखनऊ के साथ, बीस ओवर में लखनऊ ने एक सौ इक्यासी मार दिए भाई साहब पांच ओवरों में, और फाफ डुप्लेसी ने टॉस जीता था और बड़े ही उसके साथ कहा था कि आज हम बाद में बैटिंग करेंगे, आज हम चेस करेंगे, पहले हम फील्डिंग करेंगे। फील्डिंग पहले की और एक सौ इक्यासी रन बनवा दिए सामने वाली टीम से, ठीक है। बाद में आप लोगों ने अगर कमेंट सुनी होगी तो कमेंटेटर्स ने भी कहा था कि ipl में जितने स्कोर चेस हो गए हैं और जितने स्कोर बन रहे हैं तो एक सौ इक्यासी रन का स्कोर RCB के लिए कुछ नहीं है। अगर RCB आज चाहे तो स्कोर को आसानी से चेस कर सकती है, लेकिन उनके या हमारे कहने से कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें जितने के जितने सारे सी बैठे हुए हैं या एल कह सकते हैं इनको, इतने बड़े वाले हैं, हमेशा की तरह वही इनका रूटीन रहता है कि तू चल में आया और तू चल में आया। विराट कोहली जब तक क्रीज पर टिके रहते हैं, आज विराट कोहली जैसे ही गए सबका वही सीन हो गया। मैक्सवेल आज फिर जीरो पे गया, फाफ डुप्लेसी टीम के कप्तान है, इनकी तो बात ही मत करो, टीम को कैसे लेके चलना है। अगर आपने बाद में बैटिंग करने का निर्णय लिया है कि हम बाद में इसको को चेस करेंगे, तो आपको उस तरह से खेलना चाहिए कि मुझे अपनी टीम को वहां तक उस स्कोर के करीब तक लेके जाना है, जाकि लास्ट में कुछ रन बचे तो हमारे आने वाले बल्लेबाजों के लिए आसानी हो जाए। आप मारने के बाद उल्टा सीधा भागते हैं और रन आउट हो जाकर डगआउट में बैठ के जाकर केले मारते हैं। बिल्कुल भी चिंता नहीं है कि इतने सारे फैंस, लाखों करोड़ों RCB के फैंस हैं, आप उनको हट करके चले जाते हैं। एक सौ इक्यासी रन का पीछा करते हुए सिर्फ एक सौ तिरपन रन ही बना पाए हैं, इवन पूरे बीस ओवर भी नहीं खेल पाए। इनके मिडिल ऑर्डर के बैटर से अच्छा तो मोहम्मद सिराज है। मोहम्मद सिराज ने यार मतलब कम से कम दिखाई तो अपनी पावर आके, भाई मियाँ भाई इसीलिए नहीं कहते। अब वो बेचारा अकेला क्या क्या करेगा, बैटिंग भी करे वो, बॉलिंग भी वही करे, पांच चार ओवर भी आपने उसी से फिकवाने हैं और बैटिंग का जिम्मेदारी भी उसी को दे दी। दो छक्के मारे भाई बड़े जबरदस्त, रवि बिश्नोई पे कितना अच्छा स्पिनर है और दो छक्के लगातार मारे हैं उसने, तारीफ करनी पड़ेगी भाई, कम से कम उसने अपना एफर्ट्स तो डाला, टीम को कुछ, कुछ हद तक तो स्कोर को गिराया, वरना तो ये पचास रन से हारने वाले थे आज।
हमेशा यार, हमेशा RCB के मैच में वही हो जाता है कि लास्ट में जाकर मैच अटक जाता है। हमेशा ये दो तीन नामों पे RCB की टीम टिकी हुई है, वीके यानी विराट कोहली, डीके दिनेश कार्तिक और एक लास्ट में जो प्लेयर आता है जिसका मैं बहुत बड़ा फैन हूँ, महिपाल लोमरोर। भाई साहब वो बंदा क्या ही गजब है, जो जिस रोल के लिए उसको रखा है ना इम्पैक्ट प्लेयर रोल, वो अपना रोल बड़े तगड़े से निभाता है। वो जो RCB की झोली में दो पॉइंट्स आए हैं ना, जो एक मैच ये लोग जीते हुए हैं पिछला, जो दूसरा मैच ये लोग जीते थे, तीसरा तो हार ही गए हैं, कोलकाता वालों ने पेला था, तो वो महिपाल लोमरोर की वजह से ही आए और दिनेश कार्तिक की वजह से। दिनेश कार्तिक और महिपाल लोमरोर ने पिछले मैच में, उस वाले मैच में वही कारनामा किया था। विराट कोहली ने अच्छे रन मारे थे, लेकिन लास्ट में जाकर मैच फंस गया था, ये दोनों ही मैच को निकाल के लेके आए थे। दिनेश कार्तिक की वजह थी वो मैच निकल के आ गया था और महिपाल लोमरोर ने बड़ा अच्छा साथ दिया था। आज भी मुकाबला वहीं आके फंस गया था। इवन आज नहीं, सारे मुकाबले RCB के वहीं जाकर फंस जाते हैं लास्ट में, कि बस दो प्लेयर पर नजर टिकी रहती है कि महिपाल लोमरोर कारनामा कर देंगे या दिनेश कार्तिक कर देंगे। आज भी महिपाल लोमरोर जिस अग्रेसिव अंदाज में बैटिंग कर रहे थे तो लग रहा था कि यार कि आज फिर से चेस कर देंगे महिपाल लोमरोर। उस प्लेयर को जिसलिए लाया जाता है कम बॉलों में ज्यादा रन मारने के लिए, वो अपना पूरा रोल निभा के जाता है। लेकिन दिनेश कार्तिक आउट होते ही सारी होप पे पानी फिर गया। उसके बाद लग गया था कि अकेला वो बंदा कुछ नहीं कर पाएगा, उसका साथ देने के लिए तो यार कम से कम कोई चाहिए। मैक्सवेल है, फाफ डुप्लेसी है, ये साले आज फिर जीरो पे आउट हो गए। इन्हें तो टेंशन ही नहीं है क्योंकि भाई ये अंग्रेज हैं, बाहर से आए, ये आज आए हैं कल चले जाएंगे। नहीं मतलब कि क्योंकि ये वर्ल्ड कप में ही बहुत ज़्यादा दिल दुखा चुके हैं हम इंडियंस का, तो इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो पता नहीं, और वो नए नए बॉलर लेके आ जाती है RCB. आज वो पता नहीं कोई छः फुट का लेके आई है, उसको इतनी बड़ी तगड़ी धुलाई की है आज भी, बड़ा ज़बरदस्त पिटाई की है आज उसकी भी। 180 170 स्कोर कोई ज़्यादा स्कोर थोड़ी है यार ipl में। कोलकाता जैसी टीम अगर आप एक सौ इक्यासी बनाते हो तो कोलकाता 16 ओवर में चेस करवा देते हो आप, आपसे क्यों नहीं बनते हैं? कोलकाता तो आपको पेल दिए 16 ओवर में और <laughs> चार ओवर छोड़ दिए भाई। <laughs> उनके लिए तो इतना आसान हो गया है, मतलब ipl आते सुनील नारायण 50% स्कोर बनाते और चले जाते, लेकिन आप लड़ते ही रह जाते हैं और लास्ट में आके रिजल्ट वही मिलता है कि RCB हार गई। हर मैच में टॉस होने से पहले यही उम्मीद रहती है कि यार कल नहीं तो आज, आज तो पक्का जीतेगा यार RCB, लेकिन मैच की लास्ट बॉल तक वही सुनने मिलता है कि सांस अटक जाती है कि यार पता नहीं जीते ना जीते, पता नहीं जीते ना जीते, क्योंकि स्टार्टिंग में इनकी परफॉर्मेंस ऐसी रह जाती है। खैर छोड़ो आज का मुकाबला, फिर हमेशा की तरह अगले का इंतजार करेंगे। अब इनका पांचवा मैच है राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ 6 अप्रैल को, देखते हैं उसमें क्या रहता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और शेयर कमेंट जरूर करें।